Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, आज फिर मैं आप सभी के लिए स्टोरी के line by line Hindi translate लेकर आई हूँ, जो कि स्टोरी जो होगा वो english में होगा, उसका अर्थ यानी कि उसका मीनिंग क्या होगा हिंदी में वो भी मैं आपको बताऊंगी, जिससे कि हम जो इंडियंस हैं उनको ज़्यादा डीपली चीज़ें समझ में आए। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, ठीक है, जिससे कि आप हमारे फैमिली का एक मेंबर बन जाओ जल्दी से फटाफट। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और ज़रूर से ज़रूर कमेंट करिएगा। Okay, and please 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 subscribe the channel. ठीक है, please subscribe the channel. Okay, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए, the wise farmer and the treasure. अब देखिए वाइज का मतलब क्या होता है, ठीक है, जैसे मैं आपको बहुत ही डीपली और बहुत ही अच्छे से समझाऊंगी, डब्ल्यू I S E. ठीक है, वाइज का मतलब होता है समझदार, ठीक है, समझदार। अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा समझदार है तो आप उसको बोलोगे you are a wise person. क्या बोलोगे? You are a wise person. ठीक है, फार्मर का मतलब होता है किसान। ठीक है, ट्रेजर का मतलब होता है खजाना। ट्रेजर का मतलब क्या होता है? खजाना। ठीक है, ट्रेजर का मतलब होता है खजाना। तो क्या हो गया? The wise farmer and the treasure, यानी कि समझदार किसान, द वाइज फार्मर एंड यहाँ पे हो गया और एंड द ट्रेजर यानी कि और खजाना। ठीक है, अब देखो, अब आगे बढ़ते हैं चीज़ों को लेके। यहाँ पे देखिए, वंस यानी कि एक समय, once there was a farmer who had three son. ठीक है, वंस का मतलब होता है एक समय था। ठीक है, देयर वाज अ फार्मर एक किसान था। ठीक है, हु हैड यानी कि जिसके पास, वहाँ पे हु मतलब सिर्फ कौन ही नहीं होता है, क्योंकि हम लोग ना सेंटेंस के अकॉर्डिंग, सिचुएशन के अकॉर्डिंग english को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे हु का मतलब हो गया है जिसके पास। ठीक है, जिसके पास। हैड का मतलब होता है पास। ठीक है, हैड का मतलब होता है पास, जो कि हम लोग पास्ट टेंस पे लगाते हैं, यानी कि पास था, है नहीं, पास था। ठीक है, और अगर है होगा तो हम लोग हैव लगाते हैं या फिर हम लोग हैज़ लगाते हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा पास है। ठीक है, समझ में आया? थ्री सन। अब देखो, वंस यानी कि एक समय की बात। देयर वॉज अ फार्मर यानी कि एक किसान था। वॉज का यूज़ हुआ है, इसीलिए यहाँ पे था, ठीक है। हु हैड थ्री सन यानी कि जिनके, जिसके तीन बेटे थे। इतना क्लियर हो गया है। अब देखो, अब आगे बढ़ते हैं। द फार्मर वॉज ओल्ड, जो किसान था वो क्या था? ओल्ड यानी कि बूढ़ा था। And knew his son very lazy, और उसे पता था। एंड न्यू यानी कि जानना, यानी कि उसको पहले से ही पता था। ही सन यानी कि उनके बेटे, वर लेजी, वर लेजी यानी कि उनके बेटे बहुत ही आलसी थे। यहाँ पे वर का क्यों यूज़ किया गया है? क्योंकि उसका एक बेटा नहीं था। कितने बेटा था? तीन बेटा था। जब एक से अधिक कोई होता है तो हम लोग वर का यूज़ करते हैं, और जब कोई एक ही होता है तो हम लोग वहाँ पे वॉज का यूज़ करते हैं, ठीक है। इतना समझ में आया आपको? ठीक है। The farmer was old and knew his sons were lazy. देखो यहाँ पे सन्स लगाया गया है, सन नहीं लगाया गया है, ठीक है, सन नहीं लगाया गया है, सन्स लगाया गया है, यानी कि एक से अधिक, यानी कि किसान बूढ़ा हो चुका था और उसे पता था कि उसके बेटे आलसी थे, ठीक है। यहाँ पे है इसलिए लिखा है क्योंकि ये पास्ट का ही बात कर रहा है, ठीक है। आप इसको था भी बोल सकते हो या फिर है भी बोल सकते हो, ये एक स्टोरी का एक सीक्वेंस आती है, ठीक है। उसके बाद क्या है, वन डे, वन डे का मतलब गया एक दिन। ही डिसाइडेड यानी कि उसने निर्णय किया, ठीक है, उसने निर्णय किया टू टीच देम यानी कि उसको सबक सिखाना। टीच का मतलब होता है सिर्फ पढ़ाना ही नहीं होता है, अगर आप उसको कुछ पढ़ाना चाहते हो, कुछ सिखाना चाहते हो, कुछ सबक सिखाना चाहते हो तो आप उसको टीच बोल सकते हो। Teach them the value of hard work. क्या सिखाना चाहता था? कड़ी मेहनत का महत्व, यानी कि वैल्यू, महत्व, वैल्यू मतलब होता है महत्व, हार्ड वर्क यानी कि कड़ी मेहनत, ठीक है। अब इसको हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं, देखो वन डे का मतलब समझ में आ गया, एक दिन। He decided to teach them यानी कि उसने निर्णय किया, ठीक है, the value of hard work, उसने निर्णय, उसने, उसने उन्हें मेहनत का महत्व सिखाने का निर्णय लिया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो, he called them and said, ठीक है, ही कॉल्ड देम यानी कि उसको बुलाया। कॉल्ड का अगर आप किसी को बुलाना चाहते हो तो आप जैसे आप जैसे मैं यहाँ पे हूँ, ठीक है, और कोई कहीं और है तो मैं उसको बुलाना चाहती हूँ तो क्या मैं बोलूँगी, आई कॉल्ड हिम, ठीक है। और अगर कोई मेरे पास ही है तो मैं उसको बोलूँगी आई सेड, ठीक है। अगर कोई आपके पास है तो आप उनको सेड या सेड बोल सकते हो, ठीक है। और अगर कोई दूर है तो आप उसको कॉल्ड करो, बुला लो, ठीक है। तो he called them and said, उसने उसे, उसने उन्हें बुलाया और कहा, there is a treasure buried is in the fields, खेतों में खजाना दफन है, ठीक है। बर्ड, बर्ड का मतलब होता है दफन, दफन है यानी कि ज़मीन के अंदर कुछ दफा हुआ, मतलब कुछ गड़ा हुआ है, ठीक है, दफन है। तो dig up the entire field, dig up का मतलब होता है खोदना, डिग अप का मतलब होता है खोदना, ठीक है, खोद दो, ठीक है, खोदना। इंटायर यानी कि पूरा, फील्ड का मतलब होता है खेत, खेत या ज़मीन बोल सकते हो, ठीक है। And you will find it, और तुम्हें वो मिल जाएगा। अब देखो इसका हिंदी क्या बोल रहा है, पूरा खेत खोद दो और तुम्हें वह मिलेगा या फिर मिल जाएगा, ठीक है। द सन वर एक्साइटेड, जो उसके बेटे थे वो बहुत ही ज़्यादा उत्साह हो गए, यानी कि एक्साइटेड हो गए। And began digging the field, और शुरू कर दिया। बिगेन का मतलब होता है यहाँ पे शुरू करना, ठीक है, शुरू किया, क्या किया, डिगिंग यानी कि खोदना, ठीक है। डिगिंग क्या खोदा, फील्ड को खोदा, यानी कि ज़मीन यानी खेत को खोद दिया। तो ये अब इसको हिंदी में देखो, बेटे उत्साहित हुए और खेत खोदने लगे, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें हो रही है, ओके। <clears throat> उसके बाद देखो, दे वर्कड फॉर डेज, ठीक है, उसने काम किया, कितने, उसने काम किया कुछ दिनों के लिए, बट फाउंड नो ट्रेजर, ठीक है, तो उसको कोई भी खजाना नहीं मिला। अब देखो इसका english हिंदी देखो, उन्होंने कई दिनों तक काम किया लेकिन कोई खजाना नहीं मिला उसे, ठीक है। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम यानी कि काफ़ी समय बाद, <clears throat> आफ्टर अ लॉन्ग टाइम काफ़ी समय बाद, दे गेव अप, वो गेव अप कर दिया यानी कि छोड़ दिया, दे गेव अप का मतलब होता है छोड़ दिया। And return to the father, और वो क्या अब कहाँ गया, ठीक है, छोड़ दिया, बोले कि यार इतना दिन हो गया यानी कि बहुत समय हो गया, यानी कि काफ़ी समय हो गया, तो दे गेव अप, वे हार मान गए। And return to their father, और वो अपने पिता के पास वापस लौट आए, ठीक है। रिटर्न का मतलब होता है वापस लौटना, टू देयर फादर यानी कि वो अपने ही पिता के पास वापस लौट आए, ठीक है। The farmer smiled and sand said, ठीक है, the farmer smiled and said look at the field now, it is more fertile fertile than before, ठीक है। अब इसके पापा क्या बोल रहे हैं, जो उसके किसान थे वो स्माइल किए यानी कि वो मुस्कुरा रहे हैं और बोल रहे हैं look at the field now, अब तुम इस खेत को देखो, इट इज़ मोर फर्टिलाइल यानी कि अब ये काफ़ी उपजाऊ हो गया है पहले से ज़्यादा, ठीक है। देन बिफोर का मतलब होता है पहले से ज़्यादा उपजाऊ उपजाऊ हो गया है। यानी अब इसका हिंदी देखो, किस, किसान मुस्कुराए और कहा अब खेत को देखो यह पहले से कहीं अधिक उपजाऊ हो चुका है और फसल भी अधिक होगी, ठीक है। यहाँ पे देखो और फसल भी अधिक होगी कि यहाँ पे क्या है, and the harvest will be bountiful, ठीक है। हार्वेस्ट का मतलब होता है फसल, बहुत सारे फसल, ठीक है, विल बी बाउंटीफुल, ठीक है। अब देखो, the hard work you did to dig the field is the true treasure. अब क्या बोल रहा है, द हार्ड वर्क यानी जो तुमने मेहनत किया किया, डिड का यूज यानी कि किया, ठीक है, डिड का मतलब होता है किया। Dig the field is the true treasure, यही असली खजाना है। क्या असली खजाना है? हार्ड वर्क। ठीक है, जो तुमने, जो मेहनत तुमने खेत खोदने में की वही असली खजाना है। ठीक है, the son understood that hard work was the real wealth. ठीक है, तो बेटों ने समझा कि मेहनत ही असली संपत्ति है। ठीक है, बेटों ने क्या समझा कि मेहनत ही असली संपत्ति है। तो आपको एक चीज़ समझ में आया यहाँ पे कि किस तरह से यहाँ पे सेंटेंस का यूज़ हो रहा है। और जब भी हम लोग कोई भी स्टोरी, ठीक है, कोई भी स्टोरी बोलते हैं तो वो मोस्टली वो पास्ट टेंस में होता है, जो कि वाज वर का यूज़ होता है और वर्ब का सेकेंड फॉर्म मोस्टली यूज़ होती है। ठीक है, और इसके साथ साथ हम लोग स्टोरी का लाइन भी जानते हैं और जो सीक्वेंस है कि किस तरह से बात किया गया है ये भी हम लोग समझते हैं। इसके साथ साथ कुछ कुछ ऐसे वर्ड हैं जो हमें जानने को, सुनने को मिलती है और अगर हम स्टोरी टेलिंग करें तो किस तरह से कर सकते हैं ये भी हम समझते हैं। तो वीडियो अच्छी लग, अच्छी लगती है आपको तो डेफिनेटली आप हमारे वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके आप हमारे चैनल पे ज़रूर जुड़ चुके हैं। मैं आशा करती हूँ आप ज़रूर ये काम किए हैं और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि हर दिन मैं नए नए तरीके से आप सभी के लिए अपना एफर्ट तो लगाती रहूँगी। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ आप इंजॉय किए इस सेशन को। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। अपना ख्याल रखिएगा और अपनों का ख्याल रखिएगा। धन्यवाद आप सभी का।